ias अभ्यर्थियों, pcs अभ्यर्थियों में कोई विशेष फर्क नहीं होता। परीक्षा का सिलेबस एक ही है, <clears throat> परीक्षा का थोड़ा सा स्वरूप भिन्न होता है। यदि आप pcs कर सकते हैं और आपकी आयु है ias की, तो निश्चित रूप से आप ias भी बन सकते हैं, ये बात मेरी मानिए। मैं Dr Anand Pradikshit हूँ, retired from IAS equivalent rank, assistant collector cum assistant commissioner, recovery cell, commercial tax department, UP government. 2001 में मैंने वॉलंटरी रिटायरमेंट ले लिया था। रिटायरमेंट 2015 के 15 साल पहले ही, क्योंकि मुझे शिखर ias academy स्थापित कर कर और उसमें छात्रों को ट्रू ज्ञान देना था, सत्य ज्ञान देना था, क्योंकि बहुत सारे भ्रम फैलाए जा रहे हैं, अब भी तब भी फैलाए जा रहे थे, उन भ्रमों को दूर करने के लिए एकेडमी खोली मैंने। ईश्वर कृपा से मेरे मन मुताबिक चल रही है। ऑफलाइन क्लास मैंने 2017 में बंद करके ऑनलाइन आ गया था। मैं एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ आपको बताने जा रहा हूं, अगर आप सुनेंगे ध्यान से तो आपको वो ज्ञान प्राप्त होगा जो कहीं और से आपको नहीं हो सकता। देखिए, ऑफलाइन क्लास जो होता है, अब अगर आप मनोरंजन के लिए कोचिंग ज्वाइन करते हैं तो बात अलग है, यारी दोस्ती के लिए, उनकी बात मैं नहीं कर रहा। offline classes जिन्हें आप कहते हैं, मैं उन्हें फेस टू फेस क्लास कहता हूं। ऑफलाइन शब्द गलत है। मैं तो ऑफलाइन पढ़ाते हुए भी ऑनलाइन रहा करता था। स्काइप के थ्रू विश्व के तमाम देशों में लोगों को पढ़ाता था। राजेश यादव लंदन से पढ़ते थे, इसी प्रकार से ऑस्ट्रेलिया से, इसी प्रकार अमेरिका से और सिंगापुर से और यूएई से और कुवैत से और तमाम देशों से लोग मुझसे उसी समय रियल टाइम में पढ़ा करते थे। ऑनलाइन शब्द का उल्टा ऑफलाइन नहीं है। बहरहाल हम ये कह सकते हैं कि फेस टू फेस क्लास मैंने जब बंद किया तो छात्र हित में ही बंद किया। ऐसा नहीं कि मैंने वो कक्ष खाली करा के कोई किराए पर उठा दिया हो और मुझे उसका किराया मिलना लगा हो। वो हॉल जो था एक 30-40 बच्चों के बैठने का, वो तो मेरा ध्यान कक्ष है आजकल। आगे कभी भी ऑफलाइन क्लास प्रारंभ मुझे करना ही नहीं है। मैं कोरोना की वजह से ऑनलाइन नहीं हुआ हूँ, मैं जानबूझकर ऑनलाइन हुआ हूँ, क्योंकि ऑनलाइन के बहुत फायदे हैं। प्लीज सुन लीजिए, आपको नहीं पता है। ऑफलाइन क्लास में पहली बात डिस्टरबेंस ज़्यादा होता है। बच्चे कई बार अनावश्यक प्रश्न पूछते हैं और अध्यापक अगर उनको मना करे बताने से तो ये समझा जाता है कि अध्यापक को आता नहीं है। तो कोई भी अध्यापक ये नहीं चाहता कि उसे ये समझा जाए कि उसको आता नहीं है, तो वो उनका उत्तर ज़रूर देता है। जैसे एक बार पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के क्लास में बच्चे सेक्रेटेरिएट की, उसके पिता सेक्रेटरी थे, तो उसे सेक्रेटेरिएट का हल्का फुल्का ज्ञान था, तो सेक्रेटेरिएट की कार्यविधि पर कई बातें किया करता था एक लड़का। तो फिर एक लड़की ने कहा कि सर ये अपनी भड़ास निकालते हैं यहाँ आकर और हम लोगों का डिस्टर्ब करते हैं, चूंकि आपको ज्ञान है तो आप उत्तर ज़रूर देते हैं, नहीं तो छात्रों में ये बात आएगी कि सर को पता नहीं है। लेकिन क्या ये प्रश्न जो ये करते हैं हमारे काम के हैं? मैंने कहा बेटा बिल्कुल काम के नहीं है, और मैंने इसको अलग से समझा भी दिया है कि ये प्रश्न ना किया करें, लेकिन ये नहीं मानता है। फाइनली मैंने उस पर मुखबंद लगा दिया, गिलोटीन कर दिया, यानी कि ये कह दिया कि अब तुम बोलोगे नहीं क्लास में, नहीं तो बाहर निकाल दूंगा। ऐसे अप्रिय मोमेंट्स क्लासरूम में कई बार आते हैं। दूसरी बात क्या है, असाइनमेंट्स चेक करना। <clears throat> असाइनमेंट्स छात्र रख जाया करते थे। मान लीजिए पचास असाइनमेंट रखे, रजिस्टर रखे मेरे सामने, मैं तो ईमानदारी से चेक करता हूँ, बीच में स्पेलिंग तक काट के सही कर देता था, तो ये साबित करता है कि मैं पूरा पढ़ता हूँ। लेकिन अगर टीचर ना पढ़े और बीच में टिक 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 लगा के और लास्ट में लिख दे okay very good very good excellent, तो आप क्या कर लेंगे। मैं अपने ऑनलाइन क्लास की गारंटी करता हूं और किसी के बारे में नहीं जानता। मेरे ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी बैच में, पहले फाउंडेशन बैच में ये सुविधा नहीं थी, अब वहां भी है, आप जो पूछते हैं वो बताने के लिए मैं ऑडियो में उपलब्ध होता हूं। पहली बात, एक निश्चित समय होता है, मैं चार बजे के बाद ऑनलाइन होता हूं। दो बैचेस में बटा हुआ है क्लास, मंडे वेडनेसडे फ्राइडे, और बाकी तीन दिन संडे ऑफ होता है, बताने के लिए ऑफ होता है, बाकी काम के लिए नहीं। तो आप जब पूछते हैं तो आप अपने टाइम में, टाइम स्लॉट में जो पूछते हैं मैं हर एक का उत्तर दूंगा। निश्चिंत रहिए कि आपने व्हाट्सएप किया है तो उत्तर आपको मिलेगा और ऑडियो में मिलेगा। ये भी नहीं है कि मैंने किसी को अपॉइंट कर रखा हो, सीनियर छात्र को ज़्यादातर कोचिंग में होता है और वही पढ़ाने लगते हैं, वही उत्तर देने लगते हैं, ऐसा नहीं है, मैं ही उत्तर दूंगा। फीस आपने मुझे दी है, उत्तर मैं देने के लिए कटिबद्ध हूं और मेरी ये प्रतिबद्धता है, मेरा कमिटमेंट है कि मैं ही दूंगा। इसके अतिरिक्त असाइनमेंट्स में चेक करूंगा तो मैं आपको असाइनमेंट पढ़ते जाता हूं और व्हाट्सएप पर ऑडियो रिकॉर्ड करता जाता हूं और मैं आपको बताता जाता हूं, मार्क्स भी देता हूं और ये भी बताता हूं कि मार्क्स कम ज़्यादा क्यों। अब बताइए, ऑफलाइन क्लास जिसे आप कहते हैं उसमें ये सुविधा कहाँ है? नहीं तो टाइम नष्ट होगा। अगर दो घंटे का क्लास है, उसी बीच में हम आपको आपके एक एक लड़के को लड़की को खड़ा कर करके क्लास में और उसके कहें कि तुमने ये असाइनमेंट किया था, इसमें ये कमी है, तो कितना समय नष्ट होगा पूरे क्लास का। ये बात समझने की कोशिश करिए।
ऑनलाइन क्लास, अगर आप मेरा ऑनलाइन क्लास, मैं दूसरों से भिन्न हूँ, अगर आप ट्रू एस्पिरेंट हैं और आपको सफल होना है तो आपके लिए किसी भी ऑफलाइन क्लास से बहुत बहुत ज़्यादा बेहतर है। अब इसके बाद बात आती है लिखने की। क्लास में मैं बोलता चला जा रहा हूँ और आप मान लीजिए वॉशरूम चले गए तो आप लौट के आते हैं तो इधर उधर ताका झांकी करते हैं कि क्या बोला इस बीच में, और वॉशरूम में भी कोई लंबी समस्या में चले गए तो ज़्यादा नुकसान हो गया टाइम का, या किसी दिन आप एबसेंट हो गए, रोड जाम है, लेट हो गए, नहीं आ पाए, बीमार हैं, ईश्वर न करे, और या घर में कोई आ, समस्या है तो आप notes मांगते फिरते हैं, तो जो मैंने क्लास में समझाया है वो तो मिस हो गया ना। ऑनलाइन क्लास में मैं सारे वीडियो एक साथ देता हूँ। मैं अपनी बात बता रहा हूँ, दुनिया भर की मैंने ठेका नहीं लिया हुआ है बताने का कि कौन कैसे पढ़ाता है, मैं अपनी बात बता रहा हूँ। आप जब आते हैं, जैसे कि आप एडवांस फाउंडेशन बैच में आए तो 300 के करीब videos मैंने आपको दे दिए। पर्सनैलिटी बैच है, 80 videos हैं, या जो भी बैचेस हैं अलग अलग, या गोल्ड और प्लेटिनम है, इनमें तो बहुत बड़े बड़े videos हैं और काफ़ी बड़ी संख्या में videos हैं। बाकायदा सब videos का टाइटल है, सिलेबस कवर करते हुए videos हैं। आप अपनी इच्छा से देखिए, एक बार देखना अलाउड है नॉर्मली, आप देखते रहिए, लेकिन रिवाइंड फास्ट फॉरवर्ड करना मना नहीं है, पॉज करना मना नहीं है। एक बार से ज़्यादा भी अगर कोई वीडियो देखना पड़ जाए तो सिंपली सूचित कर दीजिए, परमिशन मत मांगिए। ऐप का नियम है ये, मेरा नहीं है। तो सिंपली आप एक व्हाट्सएप डाल दीजिए कि मैंने सर ये वीडियो दोबारा देख लिया, नो प्रॉब्लम। तिवारा भी देख लिया हो तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये रोज़ की घटना ना हो, नहीं तो ऐप आपको किनारे कर देता है, फ्लैग कर देता है। तो इसलिए मैं आपको समझाता हूँ। आज तक 2017 के लास्ट से चल रहा है ऑनलाइन क्लास, कभी किसी बच्चे को समस्या नहीं आई कि उसने कोई वीडियो ना देख पाए हो। अगर आपका टाइम पूरा हो गया, 12 महीने, 15 महीने, कुछ बैच 6 महीने के भी हैं, कुछ 18 महीने का भी है, तो उसके बाद भी अगर आप कहते हैं कि सर मैंने कुछ videos ये नहीं देख पाए, तो मैं बहुत आराम से उदारता से समय दे देता हूँ, लेकिन उसकी एक सीमा है। एक महीना तो नॉर्मली मिल ही जाता है एक साल के ऊपर, लेकिन अगर फिर भी कोई आप बीच में अगर बताते हैं कि सर ये प्रॉब्लम है, जैसे अभी कोविड में बच्चों ने कहा कि सर ये दिक्कत है, मैंने कहा तुम्हारा बैच मैं 2 महीने के लिए पॉज कर देता हूँ, तो वो 2 महीने और मिल जाते। तो हमारे पास बैचेस को पॉज करने का सिस्टम है, आपको वीडियो नहीं दिखेंगे उस बीच में, आप इत्मीनान से अपना काम करिए। मान लीजिए कोई आपको एग्जाम देना है, एक महीना बिजी रहना है, पॉज करा लीजिए। इस सब के लिए मैं पर्सनली देखता हूँ, कोई स्टाफ नहीं है कि आप कस्टमर केयर कॉल करते रहें और एक दबाइए, दो दबाइए, पांच दबाइए, नौ का नंबर ही नहीं आता, कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव से बात करने की नौबत ही नहीं आती, जैसा बड़े बड़े क्लासेस में होता है। यहाँ पर ऐसा नहीं, मैं आपसे सीधे मुखातिब हूँ, डायरेक्ट।
तो मेरे ऑनलाइन क्लासेस में यह है कि आपको वीडियो का पूरा लॉट इकट्ठा मिल गया। आपको किसी वीडियो में कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आती, आज तक किसी को समस्या नहीं आई, लेकिन कई बार बच्चे बहुत इंटेलिजेंट प्रश्न करते हैं, बहुत ही ब्रिलियंट प्रश्न करते हैं, तो मुझसे पूछते हैं, मैं उनको उत्तर देता हूँ। ये गारंटेड है कि आपको संतोषजनक उत्तर मिलेगा और ट्रू उत्तर मिलेगा, टाला मटोला नहीं जाएगा। आपको मैं ज़रूरी लिंक भेजूंगा, ज़रूरी चीज़ें भेजूंगा, ज़रूरी बुक्स के नाम बताऊंगा, हो सका तो भेज भी दूंगा, बहुत सारी चीज़ें करता हूं। तो ये मेरे ऑनलाइन क्लासेस हैं, मैं आपसे पर्सनली कनेक्टेड हूं, आपको मैं अपने बच्चे की तरह मानता हूं, तो पर्सनली कनेक्टेड हूं। फीस लेना और क्लास देना ये तो एक संसार का रिवाज है, मेरा, मेरी आजीविका है जिससे मेरा काम चलता है इस उम्र में, तो ईमानदारी से कमाना चाहता हूं, इसलिए बेईमानी से कमाया होता तो फिर असिस्टेंट कलेक्टर, असिस्टेंट कमिश्नर रहते हुए मुझे क्या रिजाइन करने की ज़रूरत थी। इतना पैसा कमा लेता कि आज फार्म हाउसों से, फैक्ट्रियों से इतनी कमाई होती, ये आप समझ सकते हैं। इसका मतलब ये है कि मैं दिल से आपसे जुड़ा हूं। उस जुड़ाव को समझिए और उस जुड़ाव को समझते हुए आप ऑनलाइन क्लास को नकारिए मत, ये मत सोचिए। और फिर भी आपको लगता है तो आप छोटा सा बैच लेके देखिए, छोटे छोटे बैचेस हैं, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट बैच है ग्यारह हज़ार का, लाइफ मैनेजमेंट बैच है ग्यारह हज़ार का, इनको लेके देखिए, अस्सी वीडियो के बैच है, इनके साथ फ्री वीडियो बहुत से हैं। फ्री का मतलब है जो हिडन है, फ्री चैनल पे कभी हुआ करते थे वो हिडन है, वो फ्री है, उनके पैसे नहीं लिए जा रहे। इन अस्सी अस्सी वीडियोस के पैसे लिए जा रहे हैं और इनमें असाइनमेंट्स भी हैं। असाइनमेंट्स आपको करने हैं, ऑडियो वीडियो रिटर्न, उनका मैं भरपूर उत्तर देता हूं बहुत। बस शास्त्रार्थ के लिए मेरा कोई बैच नहीं है, जिज्ञासा के लिए है, आप पूछिए, बिल्कुल स्वागत है, हर बात बताऊंगा। शास्त्रार्थ के लिए नहीं, क्रॉस एग्जामिनेशन के लिए नहीं है कि सर फलाने ये कह रहे थे, आपने ये कहा, फलाना ये था वो था, इसके लिए नहीं। क्योंकि तुलना बराबरों बराबर वालों की जाती है। जो लोग कभी पास नहीं हुए और पढ़ा रहे हैं उनकी कोई तुलना मुझसे नहीं है, तो इसलिए वो तुलनाएं करने के लिए मेरे बैच नहीं, मेरे बच्चे करते भी नहीं, मेरे बच्चे जानते हैं वो किससे पढ़ रहे हैं, Dr Anand Pradikshit यानी डॉक्टर पी के दीक्षित से पढ़ रहे हैं। इसके अतिरिक्त एक बहुत बड़ा बेनिफिट ये है कि आप सदैव निश्चिंत रहते हैं। अध्यापक बीमार पड़ गया तो आपका टाइम नष्ट हो जाता है। मैं अभी बीच में कोविड में बीमार पड़ा, जिस दिन मैं जा रहा था खांसते खांसते मेरी बिल्कुल दम निकल रही थी, उस दिन मैंने एक महीने की वीडियो जल्दी जल्दी अपलोड की, गाड़ी में बैठे बैठे हाँफते हूँफते बिल्कुल बेहोशी जैसी हालत होती है, उसमें वीडियो अपलोड किए जा रहा था। मेरे पास सारे थे ऑलरेडी, तीन महीने के एडवांस रहते थे, अब तो सब इकट्ठे मिलते हैं। उस समय तो मैं बना रहा था एडवांस फाउंडेशन बैच के लिए, तो मैंने तीन महीने एडवांस के बनाए हुए थे, एक महीना मैंने तुरंत डाला, मैंने कहा ठीक होते ही फिर एक महीना और डाल दूंगा। फिर मैंने सारे वीडियो इकट्ठे दे दिए, समय से पहले ही सारे दे दिए।
मुझे बच्चों की चिंता है। मेरा ऐप आगे दो साल के लिए रिन्यूड है। आज भी अगर किसी को एडमिशन देता हूं तो अठारह महीने के लिए एडमिशन देता हूं, तो उसे ये चिंता करने की जरूरत नहीं है कि सर कहीं बाहर चले गए, कहीं शादी ब्याह में गए हैं, कहीं बीमार पड़ गए हैं, अस्वस्थ हैं, तो हमें वो नहीं मिलेंगे। मैंने अपनी अस्वस्थता में भी व्हाट्सएप पर बच्चों को उत्तर दिए। बच्चों ने कहा सर आपकी आवाज़ से लग रहा है, आप ये उत्तर बाद में दे दीजिएगा, कोई बात नहीं, लेकिन ये मेरा फर्ज था, इतनी केयर मैं करता हूँ और मेरे बच्चे ये बात जानते हैं। तो आप एक तो निश्चिंत हो जाते हैं कि आपको ना सर की बीमारी से, ना सर के कहीं बाहर आने जाने से, ना क्लास की छुट्टी से, ना रेनी डे, ना हॉलीडे, किसी चीज़ की चिंता नहीं करनी है, सारे वीडियो कट। और सबसे बड़ी बात यह है, अच्छा एक बहुत ही नादानी का प्रश्न बच्चे करते हैं, नादानी ही कहूंगा, बच्चे हैं तो नादान तो होते ही हैं, कि कंपटीशन की भावना नहीं होती। क्लास में होता है तो इसके उतने नंबर, इसके उतने, बेटा इससे कोई मतलब नहीं, ये नॉनसेंस चीजें हैं। दो सौ के बीच में मैं अकेला सेलेक्ट हुआ था पहले pcs में, आसपास के क्या कंपटीशन करता किससे। एक बार मेरे पूरे क्लास में अठारह बच्चे थे, अठारह में से सिर्फ एक ias बना था, और फिर जब pcs का रिजल्ट आया तो सिर्फ दो pcs बने थे। ये कोई परसेंटेज नहीं, नहीं आप सोचें इतना कम परसेंटेज है, जो पढ़ेगा वो बनेगा, है ना। चौरानवे बच्चे तक निकले हैं pcs का रिजल्ट जब आया, सत्तर बच्चे तक, छप्पन बच्चे तक रिजल्ट हैं बाकायदा मेरे प्रोस्पेक्टस में छपे हुए अखबारों में समाचार हैं, और ये विज्ञापन नहीं है, समाचार हैं, और ऐसे ही मजाक नहीं है। पूरी भीड़ लेकर हम जो है प्रमुख सचिव के कमरे में घुस गए, वो हमारे परिचित थे आलोक रंजन जी, तो उनके पास मिलने गए सारे सफल बच्चों को लेकर। मजाल है कोई झूठे बच्चे हों, झूठे सिलेक्शन हो तो उनको लेके हम कहाँ से जाएंगे, अगर यूं ही किसी की फोटो छाप दी हो। उस समय के जो डी, वो जो थे डीजीपी थे, director general of police UP के, उनके पास गए, विक्रम सिंह जी से मिले लोग बाग जब डीजीपी थे, और उससे पहले महेश चंद्र द्विवेदी थे, उनसे मिले, मंत्री जी जायसवाल जी कोयला मंत्री कांग्रेस सरकार में थे, उनसे मिले हम लोग जाके, केशरीनाथ त्रिपाठी महामहिम पश्चिम बंगाल के राज्यपाल, उनसे हम और हमारे छात्र सब मिले, सफल छात्र, बड़ी बड़ी संख्या। ये तो डिपेंड करता है कि कितने लोग पढ़ते हैं, उनमें से कितने लोग पढ़ रहे हैं सच में सेलेक्ट होने के लिए। और जब किसी को उद्देश्य ही ना हो तो मैं क्या करूंगा। जो लोग सिर्फ घूमने फिरने के लिए आए हैं तो उनके लिए कोई परसेंटेज थोड़ी होता। अब अभी रिजल्ट आया तो पिछले बच्चे बहुत सारे निकले, धीरे धीरे सूचित किया उन्होंने तो समाचार पत्रों में आ गए, भाई इस ias में इतने निकले, उतने निकले, इसमें निकले, उतने। हमें तो याद भी नहीं रखता कितने क्या। अब मान लो कोई बच्चा पांच साल पहले पढ़ता था, अब वो आया तो मुझे थोड़ी पता होगा कि वो निकला है नहीं निकला। अगर नहीं बताएगा, बता दिया, हाँ भाई बहुत अच्छी बात है, भगवान आपको सफल करे। तो इसलिए जो है क्लास में कंपटीशन से क्या मतलब है। एक बार हमारे यहाँ क्लास में लोग बड़े उत्सव प्रिय थे, मैंने डांट के बंद कराया, जिसकी बर्थडे हो रोज जो है कोका कोला की बोतलें और पेस्ट्री और केक लेके आ जाएं, सर आज हमारी बर्थडे, पूरा क्लास चले। हालांकि मैं क्लास के बाद अलाउ करता था, लेकिन मुझे बड़ी इरिटेशन होता था कि तुम लोग पढ़ने आए हो कि सेलिब्रेशन करने आए हो। वो बैच बहुत ही नाकारा बैच था, कोई पढ़ना ही नहीं चाहता था, नाचना चाहते थे, बस खाली डांस करना चाहते थे, जैसे मानो कि बारात में आए हो।
ऑनलाइन बैच में ये सब दिक्कतें नहीं है। ऑनलाइन बैच में आप सिर्फ पढ़ते हैं, ये कंपटीशन नहीं होता, ये धोखा है। ये जो आपसे कहा जाता है ग्रुप स्टडी और दूसरों से तुलना और फलाना, ये सब धोखा है। ये लोग निकलते कभी नहीं है, ये कोचिंग्स के हथकंडे हैं। इस बात को समझिए। मैं अप, अपनी जबान से कोचिंग के हथकंडे यहाँ खोलता हूं, ओपन करता हूं, इसीलिए लोग मुझसे नाराज रहते हैं। आप अगर ट्रू ias एस्पिरेंट हैं तो समझिए पहले इस बात को। तो मेरे ऑनलाइन बैचेस बाकी सबसे डिफरेंट हैं और इनमें आपको वो मिलता है जो दूसरा कहीं नहीं मिलेगा। केस स्टडीज जो मैं बताता हूं, मेरे अनुभव की हुई केस स्टडी वही एग्जाम में आती हैं। यानी कि एक अधिकारी के सामने जो डायलमा आते हैं, जो समस्याएं आती हैं, वो चीजें अधिकारी ही बता सकता है मैंने क्या किया। वो भाई साहब कहां से बताएंगे जो कभी पास नहीं, वो कहते हैं हर बार एक नंबर से रह जाते हैं, वो कैसे बताएंगे? न तो ऐसी किताबों से आपको ज्ञान मिलेगा, न ऐसे क्लासेस में आपको ज्ञान मिलेगा। आप मन समझाने के लिए फाइव स्टार जैसी बिल्डिंग बनी हुई है वहां पर चले जाते हैं, तो ये आपकी गलतफहमी है। इसलिए ऑफलाइन क्लास की बजाय ऑनलाइन क्लास का महत्व समझिए। और ऑफलाइन से ही सस्ते। मेरे ऑफलाइन क्लास के जब मैंने 2017 में बंद किया था तो एक लाख नवासी हजार रुपये फीस थी, वन एट्टी नाइन। और जो लोग घर बैठ के करना चाहते थे स्काइप के थ्रू, उनसे बीस परसेंट और लगता था, अड़तीस हजार रुपये और। अब जोड़ लीजिए, ये फीस हुआ करती थी अगर ऑनलाइन उस जमाने में करते। फिर जब मैंने ऐप लॉन्च कर दिया तो मैंने पहला बैच सेवेंटी नाइन थाउजेंड से लॉन्च किया था, फिर नाइन्टी नाइन थाउजेंड हुआ, फिर ऐसे बढ़ता गया वन फोर्टी नाइन वगैरह। अब तो वो स्ट्रक्चर अलग है बैचेस का, बैचेस में मटेरियल अलग है, सब कुछ चीज़ें फ्रेश हैं, बहुत सारी चीज़ें अलग अलग हैं। लेकिन मैं बता रहा हूँ, आज भी मेरा जो हाईएस्ट बैच है, जो प्लेटिनम बैच है, जिसके अंदर फाउंडेशन शामिल है, जीएस का बहुत बड़ा बैच शामिल है, जिसके अंदर पर्सनैलिटी बैच शामिल है, इतना बड़ा बैच जो है वो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन शामिल है, वो एक लाख अस्सी हजार का है। सोचिए, अभी भी वन एट्टी नाइन से कम का है। और अगर ऑनलाइन से तुलना करें तो सोचिए कि एक लाख नब्बे हजार और अड़तीस हजार, दो लाख अट्ठाईस हजार, सत्ताईस हजार होता, दो लाख सत्ताईस हजार की चीज आपको अभी वन एट्टी में मिल रही है इतने साल बाद। ये सोचिए, चार साल बाद आपको, जब सब चीजें महंगी हो चुकी हैं। तो ऑनलाइन बैचेस सस्ते भी हैं। इसके अलावा ये स्प्लिट हैं, आप अकेले पब्लिक एड में ले सकते हैं पैंतालीस हजार, अकेले फाउंडेशन बैच में ले सकते हैं सैंतीस हजार, उसके साथ में ग्यारह हजार का पर्सनैलिटी बैच फ्री है, पंद्रह अक्टूबर तक है। आगे के लिए फिर पूछिएगा व्हाट्सएप पे पचानवे चालीस उनचास चौहत्तर पंद्रह, व्हाट्सएप पर nine five four zero four nine seven four one five. इसके अतिरिक्त आप अकेले पर्सनैलिटी बैच में ले सकते हैं ग्यारह हज़ार, अकेले लाइफ मैनेजमेंट में ले सकते हैं ग्यारह हज़ार, वैसे मैं उसमें दे नहीं रहा आप किसी को।
अकेले सी सेट में ले सकते हैं उनतीस हज़ार, अकेले एक्सेल बैच में ले सकते हैं। आपने तमाम कोचिंग्स में पैसा बर्बाद कर रखा है और आपका कुछ नहीं हो रहा है, तो एक्सेल बैच ज्वाइन करिए। E X C double L, Excel, X batch कहते हैं इसे शॉर्ट में, एक्स बैच। इसमें थॉट्स हैं, अस्सी वीडियो में सिर्फ थॉट्स थॉट्स हैं। आपको ऐसे थिंकर्स के, इकोनॉमिक्स के, लोक प्रशासन के सब जोड़ के आपस में, जिससे कि आप निबंध लेखन कर सकें, आप मेंस answer writing कर सके, इंटरव्यू में उत्तर दे सके, वगैरह वगैरह। ये बैच मात्र उन्नीस हजार का और पर्सनैलिटी बैच फ्री है इसके साथ में। जो बच्चे पहले से पर्सनैलिटी बैच में उनको ग्यारह ही हजार का है ये। तो आपके लिए बहुत सुविधाएं हैं। तो सोचिए कि इतना स्प्लिट करके offline classes में नहीं मिल पाता है, ऑनलाइन में पॉसिबल है। तो मैं यही गलतफहमी दूर करने के लिए यहाँ आया। Thank you. एक बार अपना भविष्य सही से सोचिए।